दोस्तो हावडा एक ऐसा शहर जो अपने हावडा ब्रिज और हावडा जंक्शन के चलते तेश भर में जाना जाता है तो चलिए एक्स्प्रोर करते हैं हावडा शहर को कुछ इंट्रस्टिंग फैक्ट्स और इन्फोर्मेशन के साथ हावडा पश्चिम मंगाल में अपने जुडवा शहर कुलकता के सामने हुबली नदी के पश्चमी तट परस्थित है यह कुलकता के बाद दूसरा सबसे बड़ा शहर है साथ ही कुलकता महानगर विकास प्रादी करन दूवारा कवर किये जाने वाले शेत्र का एक हिस्सा है जहां हावडा नगर निगम के पास शहर के प्रशाशन की जिम्मेवारी है वहीं अपनी स्ट्राटेजिक लोकेशन के चलते हावडा पश्चम मंगाल और कुलकता के लिए गेटवे होने के साथ ही एक महत्वपूर्ण परिवान के इंदर भी है इसी के कारण हावडा जंक्शन देश के सबसे बड़े और प्रसिद रेलवे स्टेशन में से एक है हावडा में रेल और सडक के साथ साथ कुलकता में मौझूद एरपोर्ट से कनेक्टिविटी भी उपलब्ध है यहां कुलकता और हावडा को जोडने वाले हावडा ब्रिज के अलावा हुगली नदी पर तीन और पुल मौझूद है साथ ही विबिन घाटों के बीच नोका सेवाओं का भी इस्तमाल किया जाता है हावडा को मुखे रूप से हलके इंजिनिरिंग उद्योग के शेत्र में एक इंजिनिरिंग हब के रूप में माना जाता है यहां कई नए उद्योगों का विस्तार भी देखा जा सकता है शेहर में इंडियन इंस्टिटूट आफ इंजिनिरिंग साइंस एंड टेकनलोजी के साथ कई और इंपॉर्टन इंस्टिटूट भी मौजूद है वहीं जब खेल के विशे की बात आती है तो प्रशंशक और जादातर लोग फुटबोल और क्रिकिट में रूची रखते है हावडा में ओसतन 26 डिग्री सेल्शियस तापमान के साथ जादातर ट्रॉपिकल वेट और ड्राइ क्लाइमेट रहता है बात करें हावडा डिस्टिक की जनसंख्या की तो इस जिले में 50 लाग के करीब जनसंख्या है जिसमें लगबग 12 लाग लोग हावडा शहर में रहते हैं और यहाँ पर रहने वाले लोगों को आम तोर पर हावडा हाइट्स कहा जाता है तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिंद